मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं World Wrestling Championship 2023 में, जिसके अंदर भारतीय मेन फ्री स्टाइल रेसलर्स ने ज़रूर कुछ ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। काफ़ी ही निराशाजनक वहाँ पे परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला और सभी इंडियन फ्री स्टाइल रेसलर्स को इस चैम्पियनशिप को खाली हाथ ही ख़त्म करना पड़ा। जिसके बाद बारी आती है विमेंस फ्री स्टाइल की, जिसके अंदर आज के दिन स्पेशली एक ऐसा मुकाबला हुआ जिसको बयां करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं 53 केजी कैटेगरी की, जिसके अंदर 19 वर्षीय two time under 20 world champion Antim Panghal हमें कम्पीट करती हुई नजर आई। बात करते हैं तो उनका सबसे पहला मुकाबला मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन यूएसए की रेसलर के खिलाफ था, जहां पर अंतिम ने काफ़ी ही समझदारी से और अच्छे तरीके से अपने ओपोनेंट को पढ़ते हुए इस मुकाबले को अपने नाम किया और उन्होंने यूएसए की रेसलर को 3-2 से हराया और ये मैच अपने नाम कर लिया। जिसके बाद back to back pre quarter finals में उन्होंने पोलैंड की रेसलर को हराया और क्वार्टर फाइनल्स के अंदर रशिया की। जिसके बाद बारी आई सेमीफाइनल्स की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सेमीफाइनल्स के अंदर उनके आज के दिन की जो विनिंग रन थी वो जाके ख़त्म हुई और सेमीफाइनल्स जहां पर उनका मुकाबला था बेलारूस की वर्ल्ड नंबर 23 रेसलर वेनेसिया के खिलाफ, वहां पर उन्हें काफ़ी ही महीन अंतर से यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट के डिफरेंस से ये सेमीफाइनल्स गंवाना पड़ा। वो अपने सेमीफाइनल्स को 4-5 से हार गई और इसी के साथ वो फाइनल्स में जगह नहीं बना पाई। लेकिन अभी भी अंतिम के पास एक मेडल जीतने का मौका है, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल, और अगर वो ब्रॉन्ज मेडल जीत जाती है उसी के साथ वो एक पेरिस ओलंपिक कोटा भी अर्न कर लेगी, जिसकी हम पूरी उम्मीद करेंगे कि वो इस चैंपियनशिप को एक मेडल के साथ ज़रूर ख़त्म करे। वहीं उनके अलावा कुछ और इंडियन विमेन रेसलर्स भी हमें एक्शन में देखने को मिली, जिन्होंने कुछ ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं किया और एक भी खिलाड़ी मेडल कंटेंशन में नहीं पहुंच पाया। अगर रिजल्ट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे 50 केजी कैटेगरी की, जिसके अंदर हमें नीलम नज़र आई और क्वार्टर फाइनल्स के अंदर वो चाइनीज़ रेसलर के खिलाफ 0-2 से हार गई बाय फॉल। वहीं उसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी रही 55, जिसके प्री क्वार्टर फाइनल्स के अंदर भारत की तरफ से नेहा शर्मा को भी हार का सामना करना पड़ा। वो यूएसए की रेसलर के खिलाफ 2-7 से हार गई। नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं जो कि रही 57 केजी कैटेगरी, जिसके प्री क्वार्टर फाइनल्स में सरिता मोर को नाइजीरिया की ओडोनायो के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा। वो अपने मैच को 4-6 से हार कर यहीं से ही बाहर हो गई है।
59 केजी कैटेगरी के प्री क्वार्टर फाइनल्स में अंजलि हमें नजर आई, जिन्हें यूएसए की रसल के खिलाफ 0-11 से हार का सामना करना पड़ा। वहीं 62 केजी कैटेगरी में मनीषा को भी हार का ही मुंह देखना पड़ा। वो अपना मैच स्वीडन की रसल के खिलाफ एक छः से हार गई। वहीं 65 केजी के अंदर अंतिम हमें नजर आई, जो कि चाइनीज़ रसल के खिलाफ बाय फॉल हार गई। नेक्स्ट 68 केजी कैटेगरी में हमें प्रियंका नजर आई, जो कि नाइजीरिया के रसल के खिलाफ 0-11 से हारी। वहीं 72 केजी कैटेगरी में ज्योति बेरवाल को भी आ, हार का सामना करना पड़ा। आखिरी कैटेगरी की बात करते हैं जो कि रही आपकी 76 केजी कैटेगरी, जिसके प्री क्वार्टर फाइनल्स के अंदर दिव्या काकरान को भी हार का मुंह देखना पड़ा और वो कैनेडियन रेसलर के खिलाफ हार गई। हालांकि मुकाबला चार चार पे टाई पर जाकर ख़त्म हुआ, लेकिन आखिरी पॉइंट कैनेडियन रेसलर का था, जिसकी वजह से वो विनर रही और दिव्या काकरान को भी खाली हाथ ही इस चैंपियनशिप को ख़त्म करना पड़ा। यानी कि अभी तक एक भी मेडल भारत ये रेसलर्स इस चैंपियनशिप के अंदर नहीं जीत पाए हैं और अब सारी की सारी उम्मीद फ़िलहाल के लिए Antim Panghal पर ज़रूर टिकी हुई है कि वो ब्रॉन्ज मेडल मैच के अंदर जीत दर्ज करते हुए भारत का पहला मेडल इस बार की चैंपियनशिप में जीतने में कामयाब रहे। तो जैसे भी रिजल्ट्स रहेंगे उम्मीद पॉजिटिव ज़रूर रहेंगी। बाकी उम्मीद करते हैं वो जीतने में कामयाब रहे। रिजल्ट्स जो रहेंगे उसकी इन्फॉर्मेशन हम आप सभी के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.